To our YouTube channel Pharma Logic. आज हम स्टार्ट करेंगे microbiology की सेकेंड टेस्ट सीरीज़। हमारी फर्स्ट टेस्ट सीरीज़ आपको डिस्क्रिप्शन लिंक और आई बटन में मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, अगर आपने चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये MCQ टेस्ट सीरीज़ सेकेंड, जिसमें कि हमारे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन कौन सा है? According to Pasteur statement which one of the following is true. तो इसमें क्या पूछा गया है कि Pasteur according to Pasteur statement कौन सा फॉलोइंग जो हमारे जो स्टेटमेंट्स हैं वो कौन सा सही है। तो living organism discriminated between stereoisomers, fermentation is the aerobic process, living organism doesn't discriminated between stereoisomerism both A and B. तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको। चार ऑप्शन में से डी वाला तो ये क्या कह रहा है कि ए और बी सही हो सकता है, ठीक है। तो आपके पास तीन क्वेश्चन, तीन ऑप्शन बचे हैं। तीन ऑप्शन में आप देखिए कौन सा पास्चर के अकॉर्डिंग सही है। तो पास्चर ने एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर दिया था, ठीक है। तो हमारा देखिए दो मिल रहे हैं हमें, एक सी वाला और एक वाला। तो हम इसको पढ़ के देख लेते हैं। Living organism discriminated between stereoisomerism और सी वाले में क्या है, organic organic organism doesn't discriminated. हाँ, तो इसमें ऑर्गेनिक जो हमारा मतलब कि इसमें जो पास्चर ने दिया था वो लिविंग ऑर्गेनिज्म में डिस्क्रिमिनेट के दिए दिया था। तो इसका जो आंसर होगा वो ए होगा सही, ठीक है। अब हम आते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन क्या है? The principal light trapping pigment molecules in plant, algae and cyanobacteria is. क्या पूछा गया है कि लाइट ट्रैपिंग प्रिंसिपल में कौन से मॉलिक्यूल्स पिगमेंट्स प्लांट्स में प्रेजेंट थे, एल्गी एंड साइनोबैक्टीरिया में कौन सा है? Chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll porphyrin and rhodopsin. तो सोचिए कौन सा हो सकता है, ए हो सकता है, बी हो सकता है, सी हो सकता है, डी हो सकता है। तो इसमें प्रिंसिपल पूछा है साइनोबैक्टीरिया एल्गी। साइनोबैक्टीरिया एल्गी आती है हमारी ग्रीन प्लांट्स में, तो ग्रीन प्लांट्स में हमारा कौन सा हो सकता है? क्लोरोफिल ए हो सकता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ए होगा, ठीक है। अब हम आते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। During biogeochemical cycle some amount of element carbon was utilise by the micro organism. ये फिनोमिना किसने दिया था? ड्यूरिंग बायोजियोकेमिकल साइकिल जो हमारा amount of element carbon utilise by micro organism, ये फॉर्मूला मतलब कि किसमें दिया गया था? डिसिमुलेशन में, इम्बोलाइजेशन में, डिकम्पोजिशन में या फिर न्यूट्रलाइजेशन में। तो इसका आंसर सोचिए कौन सा हो सकता है। इसका आंसर uh, मेरे हिसाब से सेकंड वाला होगा, इमोबिलाइजेशन, ठीक है। तो इसका जो हमारा आंसर है वो सेकंड है। अब हम आते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। Who demonstrated that one tubes of broth remained free of bacteria when air was free of dust? इसमें क्या पूछा गया है कि हू डेमोन्स्ट्रेट, किसने डेमोन्स्ट्रेट किया था कि जो हमारी फ्री बैक्टीरिया है वो उसमें फ्री ऑफ डस्ट में होगी। A A B B C Spallanzani, B John Tyndall, C Francesco Redi and D Pasteur. तो इसमें आ, ये स्टेटमेंट जो डेमोन्स्ट्रेट किया गया था ये किया गया था बी में, बी जॉन टिंडल ने किया था। अब हम आते हैं फिफ्थ पे। फिफ्थ क्वेश्चन कौन सा है? The reverse Reverse isolation would be appropriate appropriate for, जो हमारा रिवर्स आइसोलेशन है वो किसके लिए अप्रोप्रिएट है, ठीक है। तो इसमें देखते हैं हम कौन कौन से हमें ऑप्शन दिए गए। A patient with tuberculosis, reverse isolation, a patient who has minor surgery, a patient with glaucoma, a patient with leukaemia, ठीक है। तो इसमें रिवर्स आइसो, रिवर्स आइसोलेशन में दिया गया, तो हमारा इसमें आंसर जो होगा वो होगा, इसमें ये हमारा कुछ ऑप्शन में गलत आ रहा है, इसमें सी डी ई एफ दे रखा है, ठीक है। तो ए बी सी इसमें कर लेना आप, तो ये इसका सही होगा, पहला सही होगा, अ पेशेंट विद ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। अब हम आते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पे। The symptom general feeling of illness and discomfort is called. ये हमारे मतलब कि ये, अ, पूछा गया इसमें कि जो इस हमारे सिम्टम्स है ना, ये मतलब कि किस, अ, किस उसमें आता है, डिसीज़ में आता है, general feeling of illness and discomfort. तो ये हमारे मतलब जनरल फीलिंग में अगर हम देखें तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं हमारे, सिटिस, मेलाइस और एनाफिलेटिक शॉक्ड एंड अर्थराइटिस। तो इसमें हमारा होगा मेलाइस, ठीक है, कौन सा होगा, मेलाइस। अब हम आते हैं सेवन्थ क्वेश्चन पे। On soybean which of the following, which of the following for mycobiotism. के सीरीज़ बनाने में कुछ इसमें प्रॉब्लम्स आई हैं, इसमें मतलब कि क्या है कि थोड़ा स्पेस नहीं दे पाया, तो इसको आप सही से समझ लीजिएगा। तो इसमें क्या पूछा गया है कि सोयाबीन में कौन से माइसोबायोटिज्म है, ठीक है। तो इसमें हमें दिया गया ए एजिटोबैक्टर पास्पली, दो, दूसरा दिया है राइजोबियम, तीसरा दिया नॉस्टॉक और चौथा दिया है ब्रेडी राइजोबियम, ब्रेडी राइजोबियम। तो इसमें क्या होगा हमारा ये जो सोयाबीन में हमारा जो होता है वो होता है ब्रेडी राइजोबियम होता है। तो इसका कौन सा सही होगा, फोर्थ वन सही होगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। Who provide the evidence that bacteriophage nucleo, uh, nucleic acid but not protein enters the host cell during infection? ये तो आप अगर लेक्चर थ्योरी मैंने दी है उसमें जो मैं पढ़ाया, अगर आप उसमें भी देखेंगे ना तो उसमें भी आपको मिल जाएगा, ये लाइन तो मैंने बता रखी है, ठीक है। इसमें क्या देखिए ऑप्शन हमारे क्या देखें, Alfred D Hershey and Leonard Tatum in 1951, Alfred D Hershey Ginger Lederberg in 1951, Alfred D Hershey and Martha Case in 1952, and fourth one क्या है, Alfred D Hershey and MacLeod in 1952। तो इसका आंसर कौन सा होगा, इसका आंसर होगा हमारा Alfred D Hershey and Martha Case in 1952 में, थर्ड वन सही होगा। अब हम आते हैं नाइन्थ पे। नाइन्थ वन कौन सा हमारा, स्पाइरुलिना बिलोंग्स टू। अब इसमें क्लास पूछी गई हमारा स्पाइरुलिना कौन सी क्लास में बिलोंग करता है, जेंथोफाइसी में करता है, साइनोफाइसी में करता है, रोडोफाइसी में करता है या फिनोफाइसी में करता है। तो हमारा जो स्पाइरुलिना होता है वो हमारा करता है साइनोफाइसी में, किसमें करता है, साइनोफाइसी में। अब हम आता है टेंथ वन। टेंथ वन में क्या है, the first antibody to contact, contact invadigo invading micro organism was, मतलब कि यही पूछा गया कि फर्स्ट एंटीबॉडी थी वो कौन सी मतलब कि किसके कंटेक्ट में आई थी, आई जी बी, ओ, आई जी जी में, आई जी बी, आई जी एम में या आई जी ए में या आई जी डी में। तो इसका कौन सा आंसर होगा, इसका आंसर होगा आई जी एम, ठीक है। तो इसमें मतलब कि लेक्चर में भी पढ़ाया गया, उसमें भी यही बताया गया कि आई जी बी एम में ही, वो आई जी एम में आता है।
अब हम आता है इलेवेंथ। इलेवेंथ क्या है? The light emitted by luminescent bacterials medicated by the enzymes. इसमें पूछा गया कि जो लाइट इमिटेड होती है किसके, किसके थ्रू, ल्यूमिनेसेंट बैक्टीरियल्स में, उसमें एंजाइम कौन सा होता है? कोएंजाइम क्यू होता है, लूसीफरेज होता है, लैक्टोज डिहाइड्रोजनेस होता है या कार्बोक्सिलेज रिडक्टेज होता है। तो इसका आंसर होगा, सोच के देखिए कौन सा हो सकता है, coenzyme Q, luciferase, lactose dehydrogenase and carboxylase. तो इसमें होगा हमारा इलेवेंथ का हमारा होता है सी, कौन सा? थर्ड वाला, लैक्टोज डिहाइड्रोजनेस। अब हम आते हैं ट्वेल्थ पे, pick out the vector using in human genome project. इसमें पिक आउट करना है, कौन सा, क्या पिक आउट करना है? जो हमारा ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में जो वेक्टर यूज होता है उसे पिक आउट करना है। पेगमिड वेक्टर होता है या ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स होते हैं, कॉस्मिड वेक्टर्स होता है, ईस्ट इपिसोमल प्लाज्मिड्स होते हैं, कौन से होता है? तो इसमें अगर हम वेक्टर की बात करें हमारे ह्यूमन प्रोजेक्ट में तो आता है हमारा सेकेंड वन। सेकेंड वन में क्या है? ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम्स। और हम आते हैं थर्टीन पे, salt and sugar preserve food because they, मतलब साल्ट एंड शुगर में ये फूड मतलब फूड को प्रिजर्व करता है, फूड में प्रिजर्व, प्रिजर्वेशन के लिए यूज़ होता है। क्यों होता है? ठीक है, तो इसका क्या होगा देखिए, make them acid, acid, acid मतलब कि एसिड का काम करता है, produce hypertonic environment, hypertonic environment create करता है, या डिप्लेट न्यूट्रिएंट्स करता है, या प्रोड्यूस हाइपरटोनिक। इसमें क्या है कि आपके एक साथ, अच्छा हाँ वो ये हाइपरटोनिक है, ये हाइपरटोनिक है, इतना ध्यान रखना, वो हाइपरटोनिक है, ये फोर्थ में क्या है हाइपरटोनिक एनवायरनमेंट। तो इसमें क्या होगा हमारा फोर्थ वन में हमारा आता है हाइपरटोनिक। क्या होता है हमारे मतलब कि एनवायरनमेंट क्रिएट करता है, प्रोड्यूस करता है, कौन सा? हाइपरटोनिक। याद रखना हाइपरटोनिक भी कर सकता हूँ, हाइपरटोनिक भी, हाइपरटोनिक भी कर सकते हैं। तो इसमें आप डिस्ट्रैक्ट भी हो सकते हो, तो एक बार ये ढंग से देख लेना। अब हम आता है फोर्टीन में, in a fluorescent microscope the objective lens is made up of. जो फ्लोरोसेंट माइक्रोस्कोप होता है उसमें कौन सा, मतलब कि जो ऑब्जेक्टिव लेंस होता है वो किससे बना होता है? नंबर एक glass, number two quartz, number three polythene and number four none of these. तो क्या होता है इसमें जो फोर्टीन का होगा हमारा जो फ्लोरोसेंट माइक्रोस्कोप के बारे में अगर हम पढ़ें तो हमारा इसका जो हमारा मतलब कि जो लेंस होता है वो बना होता है पॉलीथीन का। किसका बना होता है? पॉलीथीन का। अब हम आते हैं फिफ्टीन पे। फिफ्टीन में क्या पूछा गया है? Fixation of atmospheric nitro-, nitrogen is by means of, मतलब कि एटमॉस्फेरिक फिक्सेशन में जो नाइट्रोजन मतलब उसका क्या मतलब होता है? Biological process, lightning, ultraviolet light या ऑल ऑफ द अबव। तो देखिए क्या होता है कि पहली बात है MCQ में जब इसमें ऑल द मतलब कि अप्रोक्स क्या होता है ना कि मतलब कि जब ऑल ऑफ द अबव आता है ना तो लगभग ऑल ऑफ द अबव भी सही होता है। और इसमें फिर मतलब कि पढ़ा भी गया है कि एटमॉस-, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होती है उसमें फिक्सेशन के लिए जो भी उसका मतलब होता है वो होता है सब में होता है, बायोलॉजिकल प्रोसेस भी होगी, लाइटनिंग प्रोसेस भी होगी और अल्ट्रावायलेट लाइट की भी प्रोसेस होगी। तो इसमें क्या हो गया हमारा ऑल द अबव हो गया। ठीक है, अब हम आते हैं सिक्सटीन पे। सिक्सटीन क्या है? Which of the following fungi is the most serious threat in a bone marrow transplant unit क्या होगी? कैंडिडा एल्बिस, कैंडिडा एल्बिकेंस होगी, एस्परजिलस होगी, या ब्लास्टोमाइस होगी या क्रिप्टोकोकस होगी। ठीक है, तो क्या है इसमें मतलब कि पूछा गया है which of, which one of the following fungi is the most serious, मतलब कौन सी मोस्ट सीरियस होती है बोन मेरो ट्रांसप्लांट में। ठीक है, तो हमारे अगर इसमें देखा जाए तो हमारा एस्परजिलस होता है। कौन सा होता है? एस्परजिलस।
अब हम आते हैं सेवनटीन पे। सेवनटीन के हमें सेवनटीन क्वेश्चन में क्या पूछा गया? Direct microscopic count can be done with the aid of, मतलब डायरेक्ट माइक्रोस्कोपिक काउंट है वो किसमें मतलब एड, किसके साथ एड होता है? तो न्यूवर्क चैम्बर में, एनारोबिक चैम्बर में या मिनरल ऑयल में और ओलिव ऑयल में। तो इसका क्या हो सकता है? तो इसका हो सकता है अगर डायरेक्ट माइक्रोस्कोप की बात करें तो इसमें हमारा होगा न्यूवर्क चैम्बर। किसमें होगा? न्यूवर्क चैम्बर। तो इसका कौन सा आंसर सही हो गया? फर्स्ट वन, न्यूवर्क चैम्बर। अब हम आते हैं एटीन पे। The image obtained is in a image obtained in a compound microscope is, मतलब कि कंपाउंड माइक्रोस्कोप में कौन सी इमेज ऑब्टेन्ड होती है? रियल होती है, वर्चुअल होती है, रियल इन्वर्टेड होती है, वर्चुअल इन्वर्टेड होती है। तो इसका अगर हम कंपाउंड माइक्रोस्कोप की लें तो इसमें वर्चुअल होती है। कैसी होती है? वर्चुअल, वर्चुअल इमेज हमें ऑब्टेन्ड होती है। और हम आते हैं नाइनटीन पे। नाइनटीन का क्या है? Enzymes responsible for alcoholic, alcoholic fermentation. Alcoholic fermentation कौन सा एंजाइम रिस्पॉन्सिबल होता है alcoholic fermentation? Ketolase, zymase, peroxidase and oxidase. तो इसमें अगर हम एल्को मतलब अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में एंजाइम अगर हम की बात करें तो इसमें हमारा होगा नाइनटीन का कौन सा है? Ketolase, zymase, peroxidase and oxidase. तो इसका सेकंड होगा, कौन सा होगा? जाइमेज। ठीक है, अब हम आते हैं ट्वेंटी पे। Which type of spores are produce sexually? कौन से स्पोर्स होते हैं ऐसे जो प्रोड्यूस मतलब कि सेक्सुअली, सेक्सुअली प्रोड्यूस करते हैं? Conidia, sporangiospores, एजोस्को, ascospores, none of these. ठीक है, तो इसमें हम देखते हैं कि इसमें सेक्सुअली कौन से स्पोर्स होते हैं जो प्रोड्यूस सेक्सुअली करते हैं, मतलब सेक्सुअली प्रोड्यूस होते हैं। तो इसमें हम देखें तो इसका होगा एस्कोपर्स, एस्कोपर्स। ठीक है, इस जिसमें हमारे मतलब कि सेक्सुअली स्पोर्स प्रोड्यूस होता है। देखिए इक्कीस में क्या है, इक्कीस में हमारा क्या है, bacterial transformation was discovered by. Bacterial transformation हो वो किसने डिस्कवर्ड करी है? एडवर्ड एंड टेटनम ने, या बीडल एंड टेटम ने, या ग्रिफिथ ने, या नन ऑफ दीज ने। तो क्या हमारी जो बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन थी वो हमारी एडवर्ड एंड टेटम ने डिस्कवर्ड की थी। अब हम आता है twenty two, father of microbiology. ये देखिए टेस्ट सीरीज वन में भी था और टेस्ट, टेस्ट सीरीज टू में भी है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन, हर मतलब टेस्ट में भी पूछा जाता है, GPAT में भी पूछा जाता है, साथ में नीट में भी ये क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो इस पर आप ध्यान से देखिएगा। फादर ऑफ microbiology लगभग सबको पता ही होगा। ठीक है, microbiology का फादर कौन है? लुइस पास्चर, बी लिस्टर या एवन लीवन हॉक या रॉबर्ट कोच। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, हमारा जो एवन लीवन हॉक था ना वो थे हमारे फादर ऑफ microbiology. ठीक है, अब हम आते हैं ट्वेंटी थ्री पे। ट्वेंटी थ्री क्या है, the antiseptic method was first demonstrated by. Antiseptic method जो है वो सबसे पहले किसने डेमोस्ट्रेट किया था? लेवोनस्की ने, लॉर्ड लिस्टर ने, एडवर्ड जेनर ने या वेजेनिक ने। ठीक है, तो इसमें किसने किया था एंटीसेप्टिक मेथड? इसमें किया था, ये थे हमारे लॉर्ड लिस्टर ने। कौन थे? लॉर्ड लिस्टर ने एंटीसेप्टिक मेथड डेमोस्ट्रेट किया था सबसे पहले।